नमस्कार दोस्तों, तो realme buds 2 neo मैंने पहली सेल में ऑर्डर कर दिया था। आज ही दरअसल मेरे पास से डिलीवरी हुआ है और इसे मैंने कुछ देर तक मतलब कुछ घंटे तक इस्तेमाल किया। ये प्रोडक्ट कुछ घंटे तक इस्तेमाल करने के बाद मुझे इसमें क्या प्रोज एंड क्या कॉन्स दिखा वो मैं आपको इसमें शेयर करने वाला हूँ। तो इस वीडियो में आपको ये चीज बताऊंगा कि पांच सौ रुपए अगर आपका बजट है तो क्या आपको ये चीज लेना चाहिए या फिर इस प्राइस रेंज में अवेलेबल जो बाकी के, जैसे कि आप देख सकते हैं इतने सारे डुअल ड्राइवर ईयरफोन मैंने Unboxing वीडियो कर दिया है, आपको ये लेना चाहिए। इस वीडियो में आपको ये सब चीजों के बारे में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई वक्त का। आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप GADGet world चैनल पर नए हैं और ऐसी वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो GADGet world चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं फ्लिपकार्ट का ये जो प्रोडक्ट ये ऐसे पैकेजिंग में आया है और हर बार की तरह फ्लिपकार्ट ने चार या पाँच दिन बाद मुझे डिलीवरी दिया है। तो यही रीजन की वजह से मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि आप अमेजोन से कोई चीज़ें खरीदे उसमें आपको एटलीस्ट एक या दो दिन में प्रॉपर डिलीवरी दे देगा। और इसका जो अमेजोन लिंक वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, अगर आपको ये प्रोडक्ट अच्छा लगता है तो उस लिंक में जाके ले सकते हैं। तो बॉक्स ओपन करने के बाद हमें जो मिलता है वो इसका जो मैनुअल, इसे हम साइड में रख देते हैं। इसके बाद हमें मिलता है इसका जो ईयरफोन वो, और उसके साथ हमें चार एक्स्ट्रा ईयरबड्स भी देखने को मिलता है। वैसे इसका दो कलर अवेलेबल है, एक ब्लैक और ब्लू। मैंने ब्लू वाला रिव्यू के लिए मंगवाया। तो अभी मैं इस प्रोडक्ट को टोटल कुछ घंटे तक इस्तेमाल करूंगा, फिर मैं आपको बताऊंगा कि इसका प्रोज एंड कॉन्स क्या चीज़ है। वैसे इधर मुझे एक प्रॉब्लम पहले से ही लग रहा है कि जैसे कि आप देख सकते हैं इसके जरिए आप सिर्फ कॉल कट, कॉल म्यूट और कॉल को रिसीव कर सकते, जो वॉल्यूम अप डाउन वो आप इस कंट्रोलर के जरिए कंट्रोल नहीं कर सकते, जो कि हमें इस प्राइस रेंज के बाकी के कुछ प्रोडक्ट में देखने को मिलता है। और आप इसके बॉक्स में भी देख सकते हैं, इधर साफ साफ लिखा है कि इसमें आपको 11.2 mm का डायनामिक ड्राइवर मिलेगा, जो कि इस प्राइस रेंज में मिलने वाला सबसे ज्यादा साउंड ड्राइवर है। इसमें आपको एक्सीलेंट बेस इफेक्ट भी देखने को मिलेगा। इसमें आपको बिल्ट इन माइक्रोफोन भी है और इसका जो वायर का स्टाइल, मतलब इसका जो जैक का पोजीशन वो दरअसल एल शेप पोजीशन है। तो पहले तो हम बात करेंगे ये जो प्रोडक्ट इसके Build Quality के बारे में। तो इसका जो वर्क क्वालिटी ये दिखने में आपको तो सही लगेगा, लेकिन अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे या फिर थोड़ा सा अच्छे से इंस्पेक्शन करेंगे तो ये आपको समझ में आएगा। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो वायर अगर मैं इस साइड से थोड़ा सा नाखून से दबाता हूँ तो मुझे ऐसा लग रहा है जैसे इसके अंदर का जो मटेरियल वो थोड़ा सा खोखला टाइप का है। ये बस मेरा एक्सपीरियंस है, क्योंकि मैंने जैसे कि मैंने आपको कहा मैंने ऑलरेडी पाँच रुपए के अंदर अवेलेबल जितने भी और ईयरफोन से सभी के सभी मैंने यूज कर लिया, लेकिन रियलमी वालों का कहना है कि इसका वायर क्वालिटी बहुत ही मजबूत है, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये थोड़ा सा कमजोर है। अभी मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं अगर मैं इस ईयरफोन के बारे में बात करूँ, इसका नाम दरअसल है पीट्रॉन बूम अल्टीमा, जिसका मार्केट में प्राइस है चार सौ रुपए। इसके वायर क्वालिटी आप देख सकते हैं ये बहुत ही हार्ड टाइप का क्वालिटी है। इसका मतलब जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसके अंदर के मेन वायर के आसपास आपको एक रबर का बहुत ही मोटा सा कोटिंग देखने को मिलेगा। तो मतलब ये जो वायर आसानी से नहीं फटेगा, अगर आप बहुत ही रफ यूज भी करेंगे फिर भी दो या तीन साल तो आसानी से चल जाएगा। लेकिन मुझे फिर भी पता नहीं क्यों लग रहा है कि रियलमी का ये जो वायर ये बाहर से दिखने में लगेगा कि बहुत ही मजबूत है, लेकिन अगर आप इसे थोड़ा सा दबाएंगे आपको लगेगा अंदर का मटेरियल टोटली खोखला है। तो इसलिए मुझे लग रहा है शायद ये वाला वायर एक साल के आसपास राफी यूज के बाद टूट ही जाएगा। तो इस जगह मैं एक और चीज दिखाना चाहता हूँ। देखिए ये जो प्रोडक्ट ये पाँच सौ रुपये प्राइस है, तो ऑब्वियसली इसमें कुछ स्वेट प्रोटेक्शन या फिर कुछ केबलर वायरिंग ऐसा कुछ होना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि बहुत ही पॉपुलर ब्रांड है जो कि बोल्ट ऑडियो, इसका मैंने Unboxing वीडियो बस दो तीन दिन पहले किया। ये जो प्रोडक्ट इसका प्राइस है बस तीन सौ रुपए। इस प्राइसेज में एक कंपनी आपको डुअल ड्राइवर प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन रियलमी आपको सिंगल ड्राइवर प्रोवाइड कर रहा है। और इधर आप एक चीज देख सकते हैं, ये जो प्रोडक्ट इसके साथ आपको I P x five का स्वेट प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा और इसका जो वायर क्वालिटी वो दरअसल केबलर वायरिंग है जो कि आसानी से नहीं फटता। लेकिन रियलमी के इस प्रोडक्ट में हमें नॉर्मल वायर प्रोटेक्शन देखने को मिलता है, तो, तो मतलब इस मामले में भी रियलमी थोड़ा सा पीछे है। तो इसके बाद हम बात करेंगे जो realme buds 2 neo launch हुआ है इसका मेन खासियत जो कि इसका साउंड, क्योंकि इसमें आपको मिलता है वो 11.2 mm का ड्राइवर। इसका मतलब पाँच सौ रुपए के अंदर मार्केट में जितने भी ईयरफोन है सभी के सभी में आपको 10 mm का ड्राइवर मिलता है। और ये दरअसल मार्केट का जितना मुझे लग रहा है एक लौता ऐसा प्रोडक्ट है जिसमें आपको 11.2 mm का ड्राइवर मिलता है। तो थियोरेटिकली बहुत ही पावरफुल इसका साउंड क्वालिटी होना चाहिए। तो इसके जरिए मैंने कुछ देर तक गेम खेला, कुछ देर तक मैंने गाना सुना, मूवी भी देखा। ये चीज़ मैं कह सकता हूँ सीरियसली पाँच सौ रुपए के अंदर सबसे लाउडेस्ट प्रोडक्ट ये realme buds 2 neo है। मतलब मैं आपको थोड़ा सा एग्जाम्पल देता हूँ, अगर मैं इस प्रोडक्ट के 60% साउंड इस्तेमाल करूँ तो मुझे जितना लाउडनेस मिलता है, बाकी पाँच रुपए के अंदर जितने भी ईयरफोन है सभी के 80% में हमें सेम लाउडनेस देखने को मिलता है। तो इसका मतलब रियलमी का 60% इक्वल टू बाकी का 80%। तो मतलब लाउडनेस के मामले में, क्लैरिटी के मामले में और इसके बेस क्वालिटी के मामले में मैं इसे एकदम 5 आउट ऑफ 5 स्कोर देना चाहूंगा। इसके बाद हम बात करेंगे कि ईयरफोन का सबसे मेन चीज जो कि माइक। तो अभी मैं आपको एक लाइव टेस्ट दिखाऊंगा जिससे आपको ये पता चलेगा कि इसका माइक क्वालिटी कैसा है। इसके बाद आप जो साउंड सुनेंगे वो होगा इसके माइक के जरिए sound. Hello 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 one two three mic testing, hello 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 one two three mic testing hello. ये जो अभी साउंड सुन रहे हैं प्रॉपरली realme buds 2 neo के जरिए सुन रहे हैं और ये जो वॉइस है टोटली अनएडिटेड साउंड है, मतलब इसमें मैंने कोई भी वॉइस इफेक्ट इस्तेमाल नहीं किया, ये प्रॉपरली रॉ ऑडियो है। आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि मैं जो पिछले वाला मतलब जो नॉर्मल माइक के जरिए बात करता हूँ जो कि एक प्रोफेशनल माइक आठ सौ रुपये के आसपास, उसके मुकाबले ये जो पाँच सौ रुपये में आने वाला रियलमी का माइक, इसका साउंड आउटपुट आपको कैसा लगा, मतलब फाइव में से कितना स्कोर देना चाहेंगे आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो इसके बाद आप जो साउंड सुनेंगे वो होगा नॉर्मल वाले माइक का साउंड। तो इसके बाद मैं अभी आपको एक रियल वर्ल्ड एग्जांपल देने वाला हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं एक नॉर्मल स्मार्टफोन है, अगर मैं इसे इस 3.5 mm जैक में लगा देता हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं ये लग चुका। अगर अभी हम इसे इस्तेमाल करके कॉल ऑफ ड्यूटी या फिर बीजीएमआई जैसे गेम को खेलेंगे तो हम जनरली स्मार्टफोन को कैसे पकड़ेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे जो लेफ्ट हाथ वो होगा इस साइड में, जो राइट हाथ वो आएगा ऐसे। लेकिन इस जगह आप देख सकते हैं क्योंकि इसका जो पीछे का हिस्सा ये थोड़ा सा एल टाइप का है, तो इसीलिए हमारी जो उंगली आइदर इसके ऊपर रहेगा या फिर इसके इस साइड पे रहेगा। अगर इस साइड पे रहेगा तो हम अच्छे से कंट्रोल नहीं कर पाएंगे और अगर ऐसे रहेगा तो हम और भी ज्यादा कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। अगर हम इस प्राइस पॉइंट में कुछ बाकी के प्रोडक्ट के साथ कंपेयर करें, देखिए मैं इस बोल्ट ऑडियो X2 के साथ कंपेयर करूं जिसका प्राइस है तीन सौ रुपए, अगर मैं इसे इधर फिट कर देता हूँ, देखिए पोजीशन बिल्कुल सेम है, लेकिन क्योंकि इसका ये जो डंडी मतलब इसका जो जैक है लंबा है, इसीलिए हम हमारी उंगली को ऐसे रख सकेंगे और आसानी से गेम खेल सकेंगे। हमारे गेमिंग में मतलब कंट्रोल में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन जैसे ही इसका ये जो क्वालिटी थोड़ा सा एल टाइप का होता है तो हमारी उंगली में प्रॉब्लम होता है, क्योंकि ये जो वायर दरअसल इधर से निकलता है, इसलिए इसमें हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम होगा। तो जो लोग रियलमी के इस प्रोडक्ट को गेमिंग के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं उन लोगों के लिए एक बहुत बड़ा इशू है, मतलब एटलीस्ट मुझे तो लग रहा है। तो मतलब अभी वीडियो के आखिर में मैं इसका फाइनल स्कोर देना चाहूंगा। पहले तो हम बात करेंगे इसके Build Quality के मामले में। Build Quality के मामले में मैं इसे थ्री या फिर फोर आउट ऑफ फाइव स्कोर देना चाहूंगा, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा पॉपुलर ब्रांड जो कि बोल्ट ऑडियो, आपको तो पता ही है ऑडियो के मामले में बहुत ज़्यादा पॉपुलर कंपनी है। इसका जो प्रोडक्ट का वायर क्वालिटी वो हमें मिलता है प्रॉपर केबलर वायरिंग और बहुत ही अच्छा क्वालिटी का केबलर वायरिंग है, जिसका मैंने Unboxing video बस चार पाँच दिन पहले अपलोड किया था। तो वायरिंग के मामले में इससे बेटर प्रोडक्ट हमें पाँच रुपये में मिलता है। अगर हम बाकी स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें, जैसे कि पाँच रुपये के अंदर हमें बाकी कंपनी की तरफ से डुअल ड्राइवर ईयरफोन मिलता है या फिर I P x five का स्वेट प्रोटेक्शन देखने को मिलता है, वो हमें इस रियलमी के प्रोडक्ट में देखने को नहीं मिलता। तो इसीलिए इसका स्पेसिफिकेशन और Build Quality के मामले में मैं इसे थ्री या फिर फोर आउट ऑफ फाइव स्कोर देना चाहूंगा। लाउडनेस की अगर बात करें, पांच रुपए के अंदर या फिर मेरे ख्याल से सात सौ या फिर आठ सौ रुपए के अंदर सबसे पावरफुल स्पीकर आपको इसमें देखने को मिलेगा। और ऐसा नहीं कि इसका स्पीकर ज्यादा है तो इसीलिए साउंड फटेगा, स्पीकर बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का है। अगर आप अस्सी या फिर नब्बे परसेंट साउंड में भी सुनेंगे तो भी इसका साउंड नहीं फटेगा। तो मतलब साउंड के मामले में मैं इसे फाइव आउट ऑफ फाइव या फिर द बेस्ट मैं इसे कहना चाहूंगा। इसके बाद अगर हम इसके माइक के बारे में बात करें, माइक का स्कोर आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में देना कि पांच में से आप उसे कितना स्कोर देना चाहेंगे। और अगर इसके गेमिंग टेस्ट के बारे में बात करें, अब देखिए गेमिंग में अगर आप एनिमी के फुट स्टेप या फिर ये सब कुछ सुनना चाहते हैं, क्योंकि इसका मेन स्पेशलिटी इसका बेस, तो ऑब्वियसली गेमिंग में बहुत ज्यादा मदद करेगा। लेकिन जैसे कि मैंने आपको कहा, क्योंकि इसका जो पोर्ट वो एल शेप का है, तो इसीलिए जब आप ऐसे उंगली को रखेंगे आपके उंगली में हंड्रेड परसेंट दर्द होगा, तो इसीलिए आपका जो नॉर्मल गेम प्ले आप वो नहीं कर पाएंगे। और ये मैं कह रहा हूँ क्योंकि मैंने पांच रुपए के अंदर बहुत सारे प्रोडक्ट इस्तेमाल किया है, मैंने ये चीज नोटिस किया है कि जो जो ईयरफोन में वो एल शेप का ईयरफोन होता है, हंड्रेड परसेंट वो ईयरफोन गेमिंग के दौरान इस्तेमाल करने में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम तो जरूर होता है। तो मतलब वीडियो के आखिर में मैं बस एक ही चीज कहना चाहूंगा, अगर आपका मेन प्रायोरिटी है लोगों के साथ मतलब फोन में बात करने के लिए या फिर म्यूजिक सुनने के लिए रियलमी की तरफ से या फिर ऐसा कोई ब्रांड की तरफ से एक अच्छा क्वालिटी का ईयरफोन लेना, उस हिसाब से आप हंड्रेड परसेंट ले सकते हैं। और इसका मैंने बाइंग लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, अगर आपको चाहिए तो उस लिंक पे जाके ले सकते। तो आज का वीडियो तक, उम्मीद है आज के छोटा सा Unboxing वीडियो को पसंद आया होगा। वैसे फ्यूचर में अगर वैसे और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो GADGET WORLD चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो मिलता है अगले वीडियो में, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.